जय हिंद दोस्तों। देखिए एयरफोर्स के अंतर्गत नॉन टेक्निकल पदों पे ग्रुप वाई के तहत नई भर्ती का notification जारी हो गया दोस्तों। और इस भर्ती में कौन कौन फॉर्म फिल कर सकता है, कौन कौन नहीं फिल कर सकता है, आपका फिजिकल, एज, क्वालिफिकेशन सब कुछ आसान भाषा में मैं चलिए notification के माध्यम से आप लोगों को दिखा देता हूं। यानी कि जितने भी कैंडिडेट एयरफोर्स में नौकरी की सपना लेकर के बैठे हुए हैं उन सभी कैंडिडेट के लिए एक सुनहरा मौका है। और आप लोगों के पास ये मौका रैली में जाओ नौकरी पाओ वाली मौका है दोस्तों, यानी कि सुनहरा मौका है। तो चलिए इसका डिटेल से आप लोगों को अपडेट दे देता हूं। देखिए दोस्तों, ये भारतीय वायुसेना का ऑफिशियल notification है। अब देखिए आप आप लोगों को एक चीज बता दूं, ये इसमें आप फॉर्म कब से फिल कर सकते हैं। तो संभव सी बात है कि ये रैली के तहत भर्ती किया जाएगा और 3 जुलाई से लेकर के 12 जुलाई के बीच में रैली होने वाली है। सबसे ऊपर में ही लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। अब एक चीज आप लोगों को मैं बता दूं, ये ग्रुप वाई के तहत भर्ती है नॉन टेक्निकल पोस्ट पे, यानी कि नॉन टेक्निकल पोस्ट में medical assistant की पद पे भर्ती है दोस्तों। और एक चीज मैं बता दूं, इसमें जो मेडिकल स्टैंडर्ड होता है ना और फिजिकल स्टैंडर्ड होता है ना, जो फिजिकल क्वालिफाई करना, वो उतना हार्ड नहीं रहता, बहुत ही आसान होता है, ठीक है। और एक चीज बता दूं, ये जो रैली है ना दोस्तों, एयरफोर्स की रैली के तहत भर्ती होगी और ये जो रैली का सेंटर है आपका चंडीगढ़ होने वाली है। अब चलिए आप लोगों को इस वैकेंसी में बता देता हूं, ग्रुप वाई के तहत medical assistant और ग्रुप वाई के तहत medical assistant जो डिप्लोमा किए है ना, बीएससी इन फार्मेसी वगैरह किए है ना, ये सबका पोस्ट की वैकेंसी होने वाली है। अब देखिए आपके मन में यही सवाल आ रहा होगा कि कौन कौन इस वैकेंसी में फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो चलिए एक एक करके आप लोगों को बता देता हूं। तो सबसे पहले आपको देख लीजिए, बता देता हूं दोस्तों, medical assistant, ये जो medical assistant है ना, टेंथ प्लस टू में आपका सब्जेक्ट क्या होना चाहिए, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी सब्जेक्ट होना चाहिए। साथ ही साथ जो कैंडिडेट medical assistant जो फार्मेसी वगैरह है ना, उसमें अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो उनके पास भैया बीएससी फार्मेसी का डिग्री होना चाहिए या डिप्लोमा होना चाहिए, तब आप एलिजिबल है। आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा भी है। और इस टेन प्लस टू में आप देख सकते हो दोस्तों, physics, chemistry, biology and English में मिनिमम फिफ्टी परसेंट आपका मार्क्स होना चाहिए, तभी आप इसके लिए क्वालिफाई कर सकते हैं। तो इतना तो आसानी से आप लाए ही होंगे दोस्तों, ठीक है। अब देखिए एक चीज मैं आप लोगों को और बता दूं, इसके क्वालिफिकेशन के अलावा इसका आपका एज बहुत ही मायने रखता है। तो एज का क्राइटेरिया क्या होना चाहिए, तो जो कैंडिडेट medical assistant में फॉर्म फिल करना चाहते हैं टेन प्लस टू वाली में, उनका 2 जनवरी 2004 से लेकर के 2 जनवरी 2008 के बीच में जन्म होना चाहिए। साथ ही साथ जो medical assistant ट्रेड जो बीएससी या डिप्लोमा के तहत हो रहा है, उनका 2 जनवरी 2001 से लेकर के 2 जनवरी 2004 के बीच में उनका एज गैप होना चाहिए। अब देखिए दोस्तों, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन हो गया, एज क्राइटेरिया हो गया। अब आप लोगों का मेन चीज क्या आ जाता है, वो आ जाता है दोस्तों आपका इसमें फिजिकल का स्टैंडर्ड। तो आप लोगों को बता दूं, सबसे पहले फिजिकल बताने से पहले एक और इंपॉर्टेंट चीज मैं आप लोगों को बता देता हूं, वो है आपका मिनिमम हाइट। तो 152.5 सेंटीमीटर होना चाहिए, जो प्राय प्राय आप सभी का है। चेस्ट, चेस्ट का कोई मायने नहीं है, बस आपको 5 सेंटीमीटर फुलना होना चाहिए चेस्ट, ठीक है। और उसके बाद वेट आपका हाइट के हिसाब से वो हो जाता है दोस्तों, उसका वो टेंशन नहीं रहता है। बस आपका हियरिंग यानी कि कान का जो सुनने का शक्ति है वो 6 मीटर से कोई बोलेगा तो नॉर्मल होना चाहिए, वो स्वाभाविक सी बात आपका होगा दोस्तों, ठीक है। और विजुअल इफेक्ट तो भैया आपका देख सकते हो दोस्तों six by thirty six eye correct है, और मतलब आपका होगा चश्मा लगा है तब भी आप एलिजिबल हो, घबराने की जरूरत नहीं है आप लोगों को, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, एक चीज आप लोगों को और बता दूं, इसमें इस भर्ती में आप अगर फिजिकल की तैयारी करना चाहते हो तो देखिए सिलेक्शन प्रोसेस कैसा होगा। तो सबसे पहले आपका फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा। इसमें 1.6 किलोमीटर को 7 मिनट में आपका दौड़ना है, जैसे कि कोस्ट गार्ड में डोमेस्टिक ब्रांच का फिजिकल होता है ना, सेम वैसी, ठीक है। उसके बाद आपका इसमें बता दूं 7 मिनट जिन कैंडिडेट का क्या बोलते हैं, देखिए 10 पुशअप करना है, उसके बाद 10 सीटअप, 10 सीटअप इन 20 स्क्वाट अप, ये आसानी से आप क्लियर कर लोगे, आपको घबराने की जरूरत नहीं है दोस्तों, ठीक है। उसके बाद आपका रिटर्न एग्जाम होगा। रिटर्न एग्जाम में वही कैंडिडेट बैठेगा जो फिजिकल में क्लियर करेगा, वही आपका रिटर्न एग्जाम में जा करके बैठेगा। और रिटर्न एग्जाम में आप लोगों को बता दूं दोस्तों, 20 क्वेश्चन इंग्लिश का आएगा और जो टेन प्लस टू सीबीएसई के लेवल पे आधारित रहेगा। उसके बाद रीजनिंग और जनरल अवेयरनेस का आपका 30 क्वेश्चन आएगा, टोटल आपका 50 क्वेश्चन आएगा 50 नंबर्स का। और नो मतलब अगर आप कोई क्वेश्चन अटेंड नहीं करते हैं तब आपको 0 नंबर मिलेगा, ठीक है। ये बात आप लोग जान लीजिए, 0.25 अंक इसमें आपका निगेटिव मार्किंग रहने वाली है। आप देख सकते हो सारा कुछ डिटेल इसमें दिया हुआ है। उसके बाद आपका मेडिकल स्टैंडर्ड, देखिए जो क्वालिफाई रिटन एग्जाम में होगा उनका मेडिकल चेकअप कराया जाएगा। तो मेडिकल चेकअप बहुत आसान है दोस्तों, आपका ब्लड यूरिन यही सब चेक होगा, ज्यादा घबराने की जरूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद आपको अगर इसमें आप एग्जाम दिलाने जाते हैं तो आपको टीए डीए वगैरह कुछ नहीं मिलेगा। और रही बात इसमें फॉर्म भरने की, तो फॉर्म भरने के लिए इसमें आपको 100 रुपया देना पड़ेगा, जो नॉन रिफंडेबल है दोस्तों, 100 रुपया दोगे वो, तो ये बात आप लोग पहले ही जान लीजिए। और देखिए रनिंग के लिए आपका जो दौड़ने आप जाओगे उसके लिए आप लोगों को पहले बता दूं भैया, घबराने के नहीं है, लेकिन अपने पास जो स्पोर्ट्स शू हो गया, शॉर्ट्स हो गया, ये आप लोगों के पास बराबर होना चाहिए, ठीक है। क्योंकि देखिए कई कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो खुला पैर दौड़ते हैं जिससे उनको चोट हो जाता है, तो एयरफोर्स की कहना ऐसे में आपकी जिम्मेदारी होगी। तो एयरफोर्स ने साफ साफ बोल दिया है कि आपके पास स्पोर्ट्स शू वगैरह होना चाहिए, ठीक है। और साथ ही साथ अगर आप बारहवीं पास है तो आपके सब्जेक्ट में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। अब देखिए बस इतना ही है और कुछ नहीं है दोस्तों इसमें, और घबराने की भी आप लोगों को जरूरत नहीं है, ठीक है। और रिटर्न रिटर्न टेस्ट में आपका जो होगा दोस्तों प्रोविजनल एडमिट कार्ड वगैरह ये सब कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, बस आपके पास या तो पेंसिल इरेजर होना चाहिए या फिर ब्लू या फिर ब्लैक बॉल पॉइंट का पेन होना चाहिए, तब आप इसके लिए एलिजिबल है। यानी कि वहां पे आपको ओएमआर बेस्ड एग्जाम का रिटर्न एग्जाम के लिए ओएमआर का पेपर दिया जाएगा और एक क्वेश्चन पेपर दिया जाएगा। तो ओएमआर को भरने के लिए ओएमआर को भरने के लिए आपके पास भैया ब्लू ब्लैक इंक वाली एक पेन रख लेना, पेंसिल से ज्यादा बेटर रहता है, ठीक है। पेंसिल का क्या है, थोड़ा सा पानी वानी गिरने से, पसीना गिरने से वो मिट जाता है। तो ये बात जितने भी कैंडिडेट फॉर्म फिल करने जाएंगे वो सब सुन लीजिएगा। और जिस कैंडिडेट के पास भैया एनसीसी का सर्टिफिकेट है, ए बी सी है, वो लोग आपका क्या बोलते हैं, उन लोगों को कुछ फायदा होने वाली है, क्योंकि देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है साफ साफ शो हुआ है। तो और जो भी कैंडिडेट दूसरे विभाग में अगर नौकरी कर रहा है तो उनके पास एनओसी का सर्टिफिकेट होना चाहिए, यहाँ पे साफ साफ ले दिया है। उसके बाद जो कैंडिडेट फिजिकल फिटनेस टेस्ट में आपको एक साइन करके देना होगा, या फिर आ, क्योंकि देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको एक आ, क्या बोलते हैं, आपकी जिम्मेदारी रहेगी, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट क्या करते हैं, दौड़ निकालने के लिए रेडबुल वगैरह पी पा करके चले जाते हैं। जैसे एसएससी में एसएससी जीडी के जब एग्जाम होती है तो आए दिन कुछ कुछ सुनने आता है कि कोई कैंडिडेट शहीद हो गया ऐसे बोल करके, तो उन सब में वार्निंग के लिए ये सब कर रहा है। तो आपको मैं बता दूं रनिंग एकदम ईजी है, 1.6 किलोमीटर को 7 मिनट में दौड़ निकालना है, आप आसानी से निकाल लोगे, कुछ भी उल्टा सीधा पीने वगैरह की जरूरत नहीं है। तो ये बात आप सभी जान लीजिए दोस्तों। और ये वैकेंसी में फॉर्म अगर भरना चाहते हैं तो जरूर भरिए इसमें, क्योंकि एक बार फिर से मैं बता दूं इस वैकेंसी में दोस्तों आप लोगों को बता दूं कि 12 जुलाई से तक, यानी कि 3 जुलाई से 12 जुलाई के बीच में नॉन टेक्निकल यानी कि ग्रुप वाई पोस्ट की जो रैली है वो एयरफोर्स चंडीगढ़ के जो ग्राउंड है वहीं पे होने वाली है। तो आप सभी का ऐसे भी तो एडमिट कार्ड आएगा तो उसमें साफ साफ बता ही देगा, लेकिन वहां पे है। और अपने पास सभी जितने भी आपके सर्टिफिकेट है उसका एक या दो सेट कॉपी जरूर रख लेना, साथ ही साथ आपका नवीनतम फोटोग्राफ रख लेना, आपका बाल पॉइंट ब्लैक या ब्लू का पेन रख लेना या फिर पेंसिल रख लेना, लेकिन ये सब जरूर रख लेना ताकि आप लोगों के ऊपर कुछ भी प्रॉब्लम नहीं हो, ठीक है दोस्तों। किसी भी प्रकार का इस वैकेंसी से रिलेटेड समस्या है तो जरूर कमेंट कीजिएगा। साथ ही साथ ये notification मैंने Telegram चैनल में डाल दिया है, वहां से भी जाकर के आप देख सकते हैं ये notification. और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक कर दीजिए। फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में गवर्नमेंट जॉब नई सरकारी नौकरी का अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।